यहां पर मैंने पास्तो ग्रम चिकन ले लिया है जिसको कि मैंने बहुत अच्छे से वाश कर लिया है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर मैंने चिकन को हलके से कर्स लगा लिया है ताकि जब हम इसे मारिनेट करें तो मसाला इसमें अच्छे से चला जाए इसके अलबा पास के लिए राइस कैसे बॉल किये जाए जाए इसका वीडियो मैंने पहले ही मेरे चानल पे अपलोड कर रखा है आप उसमें से इसे देख सकते हैं तीन बड़े टमाटर चोकों तुक्रों में कटे हुए दही चाहिए हमें 250 परम दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई अब जब हम बिव्यानी कोरमा बनाते हैं तो इसमें प्यास को परफेक्ट ली कैसे फाइ किया जाए इसका भी वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखा है आप अगर चाहे तो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी यह प्यास ले ली है मैंन अब कोई बिव्यारी मसाला ले सकते है वी मीर्च थेरjust वी मिर्च में अलड़क इसल लहत लोगां लाल मिर्च्ट पाउडर एक टीस्पून गर्ण मसाला पाउडर चाहिए आधा पाउडर एक टीस्पून और साथ ही हमें चाहिए हवी मिर्च, यहाँ पर मैंने 3-4 हवी मिर्च ले ली है, जिसको कि मैंने इस तरह से बीच में से कट कर लिया है, आप तीखा अपने हिसाब से कम जाथा कर सकते हैं, खड़े मसालों में हमें चाहिए तेजपत्ता, जावेत भी ले ले लेंगे, एक बढ़ानी में डालने के लिए, इसका टेस्ट बढ़ानी के लिए हमने पुदीना ले लिया है, पुदीना पती ले ले लेंगे और हवा धनिया ले लेंगे, यह आप आपके टेस्ट के साब से कम जादा कर सकते हैं, देसी घी चाहिए हमें बियानी का टेस्ट बढानी के लि भूर चाहिए हमें अब यहां पर नेसे करते हैं यहां इसके अलावा हमें worms Qi ओउ ? चलते हैं बीवयनी बनाने की तरह बागíss तो चिखिन बीवयनी बनाने के लिए यहां पर दो स्ट्रेप होता है एक तो चिखिन को मइरिट करकर जाते पकाना और दूसरय होता है वाइस वाइस कैसे बॉइल करना है यह तो मैंने आपको पहले ही पता दिया अगर चाहे तो मेरे चानल पर वाइस कैसे बॉइल किया जाए उसे देख सकते हैं तो चिकन को मैमनेट करने के लिए यहां पर मैं इसमें डाल दूंगी अद्वक अब लसून की पेस्ट साथ ही डालेंगे दही डाल देंगे इसमें दही को अच्छे से फेट ले ताकि इसमें कोई लम्स न रहा है अब हमने जो पाउटर मसाले लिए थे वो पाउटर मसाले और हैवे मिर्च हमें यहां पर डाल देंगी है सॉल्ट अड़ कर देंगे नमक मिल्च आप अपकी हिसाब से कम जादा कर सकते हैं साथ ही अब हम इसमें डालेंगे फ्राइक्यूवी प्यास प्राइड ओन्य डाल देंगे यहां पर इसको हातों से थोड़ असा इसमेसल के डालें पुदीना पत्ति डाल देंगे पुदीना अब हम इसमें डाल सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे अब हम इसमें सावी के सावी उनावी जो इंकुडियांस थे वो ताल दिये हैं खड़े मसाले बच गए हैं जिसको कि हमें फ्राइ करते वक डाल देना है अब इसे हम आपके चाहे तो अपने हाटों के मदद से मिक्स कर सकते हैं ताकि आपके सब जहा हूं धे या देखेये मैले हैं अब भुबूमर की एक से देड़ गंटे एक गंटे लिए मेवनेशन के छोड़ देंगे अगर आपके पास समय जादा है तो आप इसे जादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं ये जितना जादा मैविनेट होगा उतना ही जादा खाने में टेस्टी लगेगा तो अब इसे गंटे के लिए रख देते हैं तो ये देखिए एक से देड़ गंटा हो चुका है चिकन हमारा बहुत यची से मैविनेट हो चुका है अब हम चलते हैं इसे बनानी की तरह तब बिव्यानी बनानी के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन चड़ा दिया है पैन गरम हो चुका हमारा और इसमें मैंने जैसे कि मैंने आपको बताया था हमें तेल और की दोनों ये उसकरने वाली हूं तो तेल और की मैंने इसमें डाल Hypn is अब हम सब्सмें सहय के सावह खड़े मसाले डाल देंगे चला देंगे से मसाला को हमें आदम निट तक की चलाते होँ अच्छे से फूनने देना है ताकि इसका प्लेवर तेल में अच्छे से उतर जाए आदम निट पाथ मसाल अच्छे से भून चुके हैं अब हम इसमें हमारा मैडेटर चिकन डाल देंगे तो सावा मसाला हमें इसमें यहां पर डाल जाना है तो यह देखिए यहां पर मैंने सावा के सावा मैगनेटर चिकन इसमें टाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे मिक्स करने के पाद हमें इसे ढख कर भीमी आज पर 10-15 मिन तक के पकने के लिए छोड़ देना है तो यह देखिए मैंने इसे बहुत इच्छे से मिक्स कर लिया है अब इससे एक लिड़ से ढख लेंगे और ग्यास की फ्लेम लो रखेंगे लो फ्लेम पर हमें इसे ढख कर भीमी आज पर 15 मिन तक के पका लेना है ताकि हमारे जो चिकन है वो टेंडर हो जाए और सारे मसाले जो है उसमें अच्छे से चले जाए तो यह देखिए देखिए दस से पंदर हो चुके हैं पांड का ठक अब ग्यास की फ्लेम बंद कर देंगे और एक दूसरा पैन ले लेंगे अब अगर चाहे तो आपक जो वेसल है वो बड़ा है तो इसी में ऊपर आई स्टाल सकते हैं लेकिन यहां पर मैंने इसे कड़ाई में बनाया है तो मैं इसमें दूसरे वेसल में शिफ्ट कर आई दाल रही हूँ नर्मली हम जब गास डालते है उसके उपर फूर कलर डालते है लेकिन मैं यहां पर चिकन के पांस पर डाल रही हूँ क्यों कि जब हम इसे सर्फ करते हैं तो जो पीसस हैं वह दिखने में बहुत जादा अच्छ दिखते हैं रेइडवेट बहुत सब्स तो यहां पे मैंने फूर कलव ले लिया है जिसको कि मैंने इच्छे से पानी डाल के मिक्स कर लिया है मैं उसे यहां पे इस तरह से डाल दूँगे तो यह फूर कलव डाल दिया है मैंने, तो यह देखिए यहाँ पर फूर कलव डाल दिया है मैंने, थोड़ी सी फ्राइड ओनियन डाल देंगे, पहला देंगे से इच्छे से, उधीना पत्ती डाल देंगे, उधीना पत्ती को हातों से थोड़ा सा तोड़ के डालेंगे, अब अब हमने जो rice boil करके रखे थे तो यहां पर rice को डाल देने है तो यह देखिए यहां पर मैंने इसमे rice डाल दिये है अगर बहुत अच्छी बिव्यानी खाना चाहते हो तो यहां पर एक बात का हमें खास्यान रखना है rice को हमें press नहीं करना है बस इसे हलके हातों से इस तरह से इसे पहला दे जाएंगे इसे प्रेस नहीं करना है हमें यह मैंने इसमें rice डाल दिया है अब हम इसे पुदिना पत्ती हवाधनिया के और देसीगी डाल के इसे गापनिश कर देंगे और यहां पर अगर जाहे तो फूर कलर डाल सकते हैं यहां तो फिर अकनी की उपर जो ऑटर है तो यहां पर डाल सकते हैं तो यहां पर और अज В ंगों डाल दीक है疫苗 दाल दिक हम इसे मैं की कर निशिंग दया दिया है और इसomsार्ण फूर भीक श्किर में के इसे अब इसे गे अब इसें धघक कर हमें हाई fill पहले 2 मिट तक के पकाना है उसके बाद क्यासकी फ्लेम मिडियम कर देंगे या लो कर देंगे लो फ्लेम पर इसे 7-8 मिट तक के पका लेंगे तो यह आपर मैंने इसे गड़त द्या है अगर आपके पर स्जाड़े तले का बर्तन नहीं है तो आप इसे मीचे पैन या तवार और फिर यह बतन रख सकते हैं, तो टोटल हमें इसे 10 मिट तक के पका लेना है, उसके पाद हमारी जो बिव्यानी है, वो बनकर बिल्कुल तयार है, तो यह देखिए, 10 मिट हो चुके हैं, पान का टकन अटा देंगे, आप देख सकते हैं, कि हमारी गर्मा करम बिव्यानी बनक बिल्कुल तयार हैं कि असके प्रम बन कर देंगे और इसे serving dish में निकाल लेंगे, अब इसा serv करते वक्त हम एक साइट से serve करेंगे, ताकि हर प्लेट में यह बरावर सिचिये, फ्रेंस वारी पिव्यानी बनकर बिल्कुल तयार है, और इसा serving dish में निकाल लिया है, हमने जो chicken क पीसेस पर फूड कलर डाला था आप देख सकते हैं कि उसके वज़े से चिकन की पीसेस को जो है बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है तो हमारी बहुत ही डिलीशियस बहुत ही सिंपल और क्विक वेसिपी तयारे आप इसे एक बार जबर ट्राइ कीजेगा और मुझे कमें जबर अगर आपको मेरी वेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले कल फिर मिलते हैं एक नए डिश के साथ तब तक के लिए हपी गुकिंग